हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आज आपके सामने लेके आया हूँ एक और स्पेशल रेसिपी paneer kadhai peshawari. आज हम बताएँगे आप अपने घर, होटल, रेस्टोरेंट में बहुत ही आसान तरीके से paneer kadhai peshawari कैसे बना सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है, तो आपने क्या करना है, वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना है बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। paneer kadhai peshawari बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, कटिंग कर लेना है। तो कटिंग करने के लिए हमने लिया शिमला मिर्चा, प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची। तो आपने सबसे पहले इसको कट कर लेना है। तो कट कैसे करना है, आपने वीडियो में स्टेप बाय स्टेप देख लेना है। आपने ऐसे ही कट कर लेना है जैसा कि हम कट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले हम शिमला मिर्च को कट कर ले रहे हैं। तो शिमला मिर्च को आपने एक एक करके कट कर लेना है। तो कट कैसे करना है, आपने डाइस में कट कर लेना है या आप क्यूब में भी कट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हम कैसे कट कर रहे हैं। आपने बिल्कुल इसी तरीके से कट कर लेना है शिमला मिर्चा। तो हमने हमने ग्रीन कैप्सिकम कट कर लिया है। अब हम रेड कैप्सिकम भी ऐसे ही कट कर लेने कर लेंगे, यानी रेड शिमला मिर्चा। अगर आपके पास रेड शिमला मिर्चा ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने रेड शिमला मिर्चा भी कट कर लिया। अब आपने क्या करना है, टमाटर को भी ऐसे ही डाइस में कट कर लेना है। डायमंड कटिंग में आप क्यूब भी कट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हम कैसे कट कर रहे हैं। आपने टमाटर को भी ऐसे ही कट कर लेना है और वेस्टेड आपको फेंकना नहीं, इसका हम पेस्ट बनाएंगे, कढ़ाई पनीर की ग्रेवी में हम यूज़ करेंगे। तो अब आपने क्या करना है, ओनियन को भी ऐसे ही डाइस में कट करके इसका क्यूब निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं एक एक करके आपने ऐसे ही ओनियन यानी प्याज को भी निकाल लेना है। अब आपने क्या करना है, इसको एक प्लेट में पूरा निकाल लेना है क्यूब करके। इसके बाद हम कटिंग करेंगे चॉप प्याज। तो आपने कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप आप देखें, वीडियो को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत तेज़ हम बता देंगे। तो आप देख सकते हैं अब हम चॉप कर रहे हैं प्याज। तो आपने प्याज को चॉप कर लेना है। तो टोटल दो प्याज हमने चॉप किया है, एक प्याज हम आपको चॉप करके दिखा रहे हैं आपने कैसे चॉप कर लेना है। तो ये सब तो वीडियो में हम दिखा रहे हैं आपको, आप तो कर ही लेंगे ये सब चीज़, बाकी हम एक पीस आपको करके दिखा रहे हैं आप वीडियो में कैसे कर सकते हैं। तो हमने दो पीस प्याज को भी चॉप कर लिया, आपने बिल्कुल इसी तरीके से चॉप कर लेना जैसा कि हमने किया। अब लेना है एक मिक्सर का जार, इसमें ऐड करना है 50 ग्राम काजू और एक पोटी आपने प्याज डाल देना है। दो पीस आपने बारीक काट के रफली कट टमाटर डाल देना। टमाटर डालने के बाद दो से तीन दाना आपने अदरक का डाल देना है और दो से तीन हरी मिर्ची, चार से पाँच दाना आपने लहसुन का डाल देना है, यानी लहसुन की कलियां। अब इसको पेस्ट बना लेना है। तो हमने पेस्ट बना लिया है। अब आपने पनीर को कट कर लेना है। तो पनीर हमारे पास बड़ा पीस है, तो अगर आपके पास छोटा साइज है तो आप छोटा साइज भी कट कर सकते हैं। तो हमने बड़ा पीस को छोटे साइज में इसको हम पहले कट करेंगे, उसके बाद हम आपको कट करके दिखाएंगे आप कैसे पनीर को कट कर सकते हैं और कैसे करें। आप दो तरीके से पनीर को कट कर सकते हैं। तो पहला तो आप डाइस में यानी डायमंड कटिंग में, और दूसरा क्यूब में भी कट कर सकते हैं, या आप अपने फिंगर कटिंग में भी इसको कट कर सकते हैं। तो हम डाइस में कट कर रहे हैं, आप इसको फिंगर में क्यूब में भी बढ़िया तरीके से कट कर सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगे। तो आप देख सकते हैं हमने सारे पनीर को कट कर लिया। अब आपने लेना है एक कढ़ाई, हम बना रहे हैं चाइनीज़ पैन में, तो आप कढ़ाई ले सकते हैं। तो हमने डाला है दो से थ्री टेबल स्पून ऑयल और एक टेबल स्पून हमने ऐड किया खड़ा जीरा, यानी आपने जीरा डाल देना है। साथ में आपने डाल देना है दो पीस जो भी दो की आपने प्याज चॉप करके रखा हुआ था, आपने प्याज को डाल देना है। लहसुन गार्लिक यानी आपने पहले नहीं डालना है, आपने गार्लिक को एक टेबल स्पून बाद में डालना है। जब आपका प्याज थोड़ा सा हो जाए, पहले डालेंगे तो आपका गार्लिक क्या होएगा, जल जाएगा और प्याज बढ़िया तरीके से पकेगा नहीं। पहले आपने बढ़िया तरीके से प्याज को पका लेना है थोड़ा। हमारा प्याज थोड़ा सा पक चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे गार्लिक चॉप। एक से डेढ़ टेबल स्पून आपने भर के चॉप गार्लिक डाल देना है, यानी लहसुन। तो हमने ऐड कर दिया है लहसुन। अब आपने इसको भी पका लेना है बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमारा बढ़िया तरीके से ब्राउन हो गया है। अब इसमें आपने क्या करना है, मसाला ऐड करना है। तो मसाले में हम ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून सॉल्ट यानी नमक। तो आपने इसमें नमक डाल देना है। साथ में आपने ऐड करना है एक टेबल स्पून आपने ऐड कर देना है कश्मीरी देगी मिर्च। हाफ टेबल स्पून आपने ऐड करना है हल्दी पाउडर यानी टर्मरिक पाउडर आपने इसमें ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपने ऐड करना है हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर। हाफ टेबल ज़ीरा पाउडर ऐड करने के बाद आपने ऐड कर देना है एक टेबल स्पून धनिया पाउडर यानी कोरिएंडर पाउडर आपने ऐड कर देना है। टू पिंच या वन टी फोर स्पून आपने इसमें ऐड कर देना है कस्तूरी मेथी, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। साथ में आपने ऐड करना है टू पिंच गरम मसाला। ये सब डालने के बाद मसाला आपने गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम में रख के थोड़ी देर आपने चलाना है। 25 से 30 सेकंड आप चलाना है, ज़्यादा आपने इसको भूनना नहीं है वरना आपका मसाला जल जाएगा। बस आपने 30 सेकंड इसको हल्के से करने के बाद आपने सारी ग्रेवी जो आपने पीस के रखा है उसको डाल देना है। अब मेन काम ये होता है आपने यहाँ पे ग्रेवी को बढ़िया तरीके से पकाना है। तो आपने कितनी देर पकाना है, आपने पाँच से छः मिनट बढ़िया तरीके से इसको भूनना है जब तक ग्रेवी में रोगन न छोड़ दे बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं हम कैसे पका रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से पका लेना है। तो हमारा पाँच से छः मिनट हो चुका है, बढ़िया तरीके से पक गया है ग्रेवी। अब आपने मिक्सर में जो मसाला बचा हुआ है ग्रेवी को उसमें थोड़ा सा पानी डाल के आपने इसमें डाल देना है वो भी। तो आप देख सकते हैं हमारा ग्रेवी तैयार हो रही। अब इसको मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे ग्रेवी को बढ़िया तरीके से। और एक टेबल स्पून आपने ऐड करना है, मेन आइटम है कढ़ाई का मसाला। तो कढ़ाई पनीर में आपने कढ़ाई मसाला ज़रूर डालना है। इसमें होती है खड़ी धनिया होता है, मिर्चा होता है, ज़ीरा भी होता है, साथ में ब्लैक पेपर होता है, सौंफ भी बहुत लोग डालते हैं बट हमने सौंफ नहीं डाला है। आपने क्रश करके इसको डाल देना है एक टेबल स्पून। आपने डालना है एक table spoon oil non stick pan में। अब आपने क्यूब कैप्सिकम टमाटो और ओनियन शिमला मिर्चा आपने बिल्कुल इसी तरीके से डाल देना है पैन में। एक टेबल स्पून आपने ऐड करना है ग्रीन चिल्ली चॉप। तो ग्रीन चिल्ली हमने उसमें नहीं डाला था तो आपने पहले नहीं डालना है। अब आपने इसमें पनीर डाल के इसको टोस्ट कर लेना है यानी सौते कर लेना है बढ़िया तरीके से। अब आपने इसमें ऐड करना है टू पिंच कश्मीरी देगी मिर्च, टू पिंच आपने ऐड कर देना है टर्मरिक पाउडर, इससे कलर आ जाएगा पनीर में बढ़िया तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमने इसको दो से तीन मिनट बढ़िया तरीके से टोस्ट किया है। तो आपने इसको टोस्ट कर लेना है। जब आपका पनीर बढ़िया तरीके से हो जाए तब आपने इसके ऊपर ग्रेवी डाल देना है बढ़िया तरीके से, जो कि हमने बना के साइड में रखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से हमारी ग्रेवी भुन चुकी है। हमने टेस्ट भी कर लिया है ग्रेवी को और बहुत ही बेहतरीन इसका टेस्ट आ रहा है, बहुत ही चटपटी बनी है और बहुत ही बेहतरीन इसका टेस्ट है। आप इस तरीके से एक बार बनाएंगे तो आप बार-बार Paneer kadhai peshawari बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं हम कैसे बढ़िया हल्के हाथों से इसको मिला रहे हैं। आपने बिल्कुल मिला लेना। अब आपने इसमें कुछ नहीं डालना, सिर्फ आपने इसमें ऐड करना है क्रीम और हरी धनिया। थोड़ा सा आप इसमें जूनियन कटिंग जिंजर भी ऐड कर सकते हैं, यानी अदरक। तो हम इसमें धनिया और क्रीम डालेंगे बस, और कुछ नहीं डालेंगे। और इसको हम मिला लेंगे। मिला के हम इसको कढ़ाई में निकालेंगे। तो कढ़ाई पनीर पेशावरी है तो हम इसको कढ़ाई में आपको निकाल के दिखाएंगे। अगर आपके पास कढ़ाई ना हो तो आप इसको बॉल में या प्लेट में भी निकाल के खा सकते हैं, अगर आप घर में खा रहे हैं। तो हम रेस्टोरेंट में बना रहे हैं तो हम इसको कढ़ाई में निकालेंगे। कढ़ाई में निकालने के बाद आपको दिखाते हैं कितना बेहतरीन हमारा Paneer kadhai peshawari बन के तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।